देखो जब हम लोग Cecum स्टार्ट करेंगे तो Cecum का मतलब ही होता है एक blunt basically widened structures, pouch like structures है जिसको हम लोग Cecum के नाम से जानते हैं। अब ये कह रहा है डेफिनेशन में Cecum क्या है, एक तरह का लार्ज डायलेटेड, पूरे जीआईटी में याद रखोगे Cecum के बारे में हम लोग जब पढ़ेंगे अभी, तो जैसे Cecum यहां से ऐसे स्टार्ट हुआ, ये लार्ज इंटेस्टाइन है, तो Cecum का जो नीचे का पोर्शन ये ज्यादा डायलेटेड होता है as compare to ascending colon के। जो असेंडिंग कॉलन का जो डायमीटर होगा उससे कहीं क्या होगा, ज्यादा ज्यादा क्या होगा, डायलेटेड। ये बेस है बेसिकली, इंटेस्टाइन का भी स्टार्टअप क्या हुआ, बेस हुआ। तो ये चीज क्या आता है, is a large dilated blind sac appearance है बेसिकली हम लोग देखते हैं। और एक किसका पार्ट है, तो proximal end of the large intestine. भाई प्रॉक्सिमल है क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन अभी कहां से, यहां से शुरू हुआ, प्रॉक्सिमल मतलब पास, तो लार्ज इंटेस्टाइन का सबसे प्रॉक्सिमल पार्ट किसको कंसिडर करेंगे, Cecum को, then ascending colon, then transverse colon, फिर वो डिस्टल में होता हुआ चला जाएगा आगे, ठीक है। तो ये चीज हम लोग बोलते हैं। अब सिचुएशन की बात करें तो सबको पता है कि Cecum कहाँ होता है, राइट इलियक फोसा। ये आपको हमेशा याद रखना है, इसलिए क्योंकि अगर Cecum से रिगार्डिंग कोई भी इश्यूज आएगा तो पेन और टेंडरनेस और कोई भी इश्यूज कहाँ मिलेगा, राइट इलियक फोसा में। स्पेशली जब तुम देखोगे कि एक फीचर्स देखने को मिलता है जिसको अगर इंटेस्टाइनल टीबी हो गया तो ये इलियोसिकल जो एरिया होता है ना, इलियोसिकल, तो इंटेस्टाइनल टीबी का अफेक्ट ज्यादातर उसी पार्ट, उसी रीजन में होता है। मैं आगे बात करूंगा बस क्लिनिकल अप्लाइड में। तो इस चीज को याद रखना कि सिचुएशन किसी भी ऑर्गन का ना, Cecum, अ, जो है वो कहा राइट इलियक फोसा में, वहीं पे पढ़ेंगे हम लोग का अपेंडिसिस। तो इसलिए बराबर कभी-कभी कंफ्यूजन भी आ जाता है कि अगर किसी को इंटेस्टाइनल टीबी हो तो फीचर अपेंडिक्स वाला आ जाएगा, अगर अपेंडिक्स हो तो वो फीचर देखना, क्लिनिकल फीचर की मैं बात कर रहा हूं, है ना। तो इसलिए आपको याद रखना कि राइट इलियक फोसा जो है वही, क्योंकि वहीं पे अपेंडिक्स भी मिलेगा। And above the lateral half of the inguinal ligaments, है ना। तो जब हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं ना ये Cecum, तो यहाँ से देखिए क्या है, इंग्वाइनल लिगामेंट, उसमें एक लैटरल इंग्वाइनल लिगामेंट है, उस लिगामेंट्स के हाफ से ऊपर है जो lateral inguinal ligaments, inguinal canal का नाम सुनोगे ना, तो उस कैनाल को फॉर्म करने के लिए वहां पे लिगामेंट्स वगैरह, तो उस कैनाल के जस्ट थोड़ा सा, सॉरी, उसमें एक, अ, क्या कहते हैं कि लिगामेंट देखने को मिलता है जिसको हम इंग्वाइनल लिगामेंट्स के नाम से हम लोग जानेंगे। उस लिगामेंट का मतलब पूरा स्ट्रक्चर मान लो ऐसे, तो half of ligament, half of ligament से इससे ऊपर यहीं पर क्या है, Cecum इस तरह से रिलेट कर रहा है, ठीक है। अब ये तो लोकेशन वाइज हम लोग बात कर ले कि चलो यहां पर, यहां पर। अब होल ऑफ this ये पूरा का पूरा जो Cecum है वो कम्युनिकेट कर रहा है, it is a communicate with three process, यानी कि, कि एक जैसे ये रूम है तो तुमसे हम अगर पूछे कि ये रूम जो है अदर एनवायरनमेंट के साथ जो कम्युनिकेशन कर रहा है कितने चैनल, तो एक इस गेट के थ्रू कर रहा है, एक उधर का गेट अगर खुल जाता है वो कर रहा है, दो विंडोज के थ्रू कर रहा है। तो ये क्या हुआ, कम्युनिकेशन मतलब चैनल, जुड़ाव, बाहर से अंदर की तरफ एक जो जुड़ाव है उसकी हम लोग बात करते हैं, वही कम्युनिकेशन का मतलब है। तो Cecum के अंदर में कितने, अ, कम्युनिकेशन है, तो अब Cecum में एक तो हमें पता है कि भैया Cecum जब स्टार्ट होता है यहां से अगर हम लोग बात करें तो Cecum ऊपर जाएगा, Cecum कहां जाएगा, ऊपर जाएगा एक तरफ इधर, तो यहां पर सिर्फ ये पार्ट मान लो Cecum है, ये पार्ट आई मान लो तुम Cecum है, तो एक तो ऊपर की तरफ जो जा रहा है तो किसके साथ कम्युनिकेट कर रहा है, असेंडिंग कॉलन के साथ, तो सुपीरियरली ऊपर की तरफ क्या होगा, असेंडिंग कॉलन के साथ करेगा। अच्छा, इधर से स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट आ रहा है तो ये भी किसमें जुड़ेगा, Cecum में जुड़ेगा, तो इलियोसिकल जंक्शन जो हो गया, तो यहां पर एक कम्युनिकेशन मिल गया, इलियोसिकल जंक्शन या इलियोसिकल जंक्शन, यहाँ पे ओपनिंग होगा, दोनों में कम्युनिकेशन बन रहा है। तो एक पोस्टरो, पोस्टरो मीडियल, अभी सिर्फ पोस्टर से बताओ, पीछे की वॉल की तरफ से यहां से निकलता है क्या, अपेंडिक्स निकलता है, क्या निकलता है यहां से अपेंडिक्स, तो पीछे की तरफ से यहां पर क्या कम्युनिकेट करेगा, तो तीन कम्युनिकेशन देखने को मिल जाता है, तीन ओपनिंग देखने को मिल जाता है। इसको और आसानी से समझना तो यहां पे भी तुम देख सकते हो ना कि अगर मैं बात करूं कम्युनिकेशन का तो देखो सिंपल मैं बता रहा हूं कम्युनिकेशन में, है ना, कि यहां पर अगर हम बात करें तो एक देखने को मिल रहा है, अभी ये सीधा भी मैं इस पर डिटेल आके बात कर रहा हूँ, ये वाल्व होता है, इसका मार्जिन अलग अलग होता है, तो सिर्फ अभी तुम याद रखो यहाँ पर जो कम्युनिकेशन है, या इलियम आ रहा है, इलियम अंदर में क्या आ रहा है, इलियोसिकल जंक्शन वाला ओपनिंग यहाँ पर, ऊपर तो पूरा जा रहा है किधर की तरफ, असेंडिंग कोलन की तरफ, और पोस्टेरोमीडियल यहाँ पर ऑरिफिसेस ऑफ अपेंडिक्स, अपेंडिक्स का ओपनिंग है। तो तीन आपस में हम देखते हैं कि जो Cecum है, जो ब्लंट लाइक स्ट्रक्चर्स है, वो कितने में तीन कम्युनिकेशंस आपस में रखता है। तो बेसिकली यहां पर हमने देखा है ना, हाँ, शेप इंट्रोडक्शन है ना, कम्युनिकेशन, यहाँ तीन कम्युनिकेशंस हो गया। सुपीरियरली ऊपर की तरफ क्या आ गया, असेंडिंग कॉलन आ गया। Medially at the ileocecal junction with the ileum, medial side में क्या इलियोसिकल जंक्शन है, किसके साथ ये करेगा, तो इलियम के साथ करेगा। और पोस्टेरोमीडियल यानी पीछे और मीडियल, मैं एग्जैक्ट अपेंडिक्स का लोकेशन बताऊंगा, वहां पर किसके साथ करेगा, अपेंडिक्स। हालांकि अपेंडिक्स का ल्यूमेन बहुत ही मिनिमम होता है, बहुत मिनिमम होता है बहुत, लेकिन बस मिनिमम भी है, कुछ एमएम में ही जरूर है, लेकिन वो तो कम्युनिकेट कर रहा है ना, इसलिए कभी-कभी उस मिलियम, छोटे से डायमीटर में कुछ फुट पार्टिकल चला जाता है, तो अपेंडिसाइटिस इन ऑल कई चीजें देखने को मिलता है आगे चल के। तो अभी सिर्फ आपको इतना याद रखिए भाई कि Cecum जो एक चैम्बर है, चैम्बर लाइक स्ट्रक्चर है मान लो, उसमें कितने ओपनिंग्स है या कौन कौन, तो अपेंडिक्स ओपनिंग कर रहा है वहां पर, इलियम आके कर रहा है इलियोसिकल जंक्शन पर मीडियली, और तीसरा आगे जो कंटिन्यू करेगा किसके साथ, असेंडिंग कोलन के साथ, इन तीन के साथ कर रहा है। अब एक चीज याद रखो, पूरे इंटेस्टाइन में सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर एक चीज आती है कि जो लेंथ वाइज बात करते हैं, जितने भी अभी इंटेस्टाइन के हम लोग पार्ट पढ़ रहे हैं उसका लेंथ ज्यादा है और वाइड क्या है, वाइडनेस कम। लेकिन Cecum के साथ उल्टा है, Cecum का लेंथ जो होगा और वाइड जो होगा उसमें बहुत का फर्क हो जाता है, बहुत मतलब सेंटीमीटर में अगर बात, लेंथ की अगर हम लोग बात करें तो छह सेंटीमीटर सिर्फ लंबा है। क्या है ये जो लेंथ है यहाँ पर वो कितना है, छह सेंटीमीटर लंबा है, लेकिन इसकी जो चौड़ाई है वो कितना है, Cecum ये पूरा नहीं, Cecum यहीं तक है, इस तरह मान लो, छोड़ो यहीं तक नहीं, इस डायग्राम में तो यहाँ तक, यहाँ तक, तो ये जो लेंथ होगा ये कितना है, अब यहाँ पे फिगर इस तरह से इमीडिएट होता है, ऐसा ये लंबा दिखने में दिखने से मतलब नहीं, जो वाइडनेस है क्या है, ये विड्थ होगा, ये कितना 7.5 सेंटीमीटर। तो इसके जो वाइडनेस है पूरे जीआईटी में एक ऐसा Cecum ही ऐसा है जिसकी चौड़ाई ज्यादा और इसके कंपेयर में लंबाई कम है, लेकिन बाकी स्ट्रक्चर का असेंडिंग कोलन लंबा ज्यादा है, ट्रांसवर्स लंबा ज्यादा है, इलियम, जेजुनम, ड्यूोडेनम सबका क्या था, सबका लेंथ क्या था, ज्यादा था। लेकिन Cecum के पास आते ही हम लोग देखते हैं कि cecum is shorter than their wideness. इसके वाइडनेस के कंपेयर में अगर हम लोग बात करें तो ये क्या होता है, शॉर्ट होता है। पीछे कौन है जो टोपी पहन के ओंग रहा है, उठाओ उसको, क्या नाम है जी, हाँ क्या नाम है?
हाँ।
हाँ जी टोपी तुम ही पहने हो जी, पूरी क्लास में देखी टोपी पहन के आए हो, सो क्यों रहे हो? हाँ क्या हुआ, हॉस्पिटल गए थे तो यहाँ सो गए, काय के लिए गए थे हॉस्पिटल?
ऑपरेशन हो रहा ऑपरेशन हो रहा पेशेंट
किसका? अच्छा, पेशेंट का ऑपरेशन तो रोज होता है, तो हॉस्पिटल में तो रोज होगा, रोज इसका मतलब तुम इस Anatomy क्लासरूम को स्लीपिंग आवर बनाते हो क्या? क्या फायदा फिर आकर के, शरीर तुम्हारा यहाँ, दिमाग कहीं है ही नहीं, तो मतलब होगा आने का जी? हाँ मत पढ़ो फिर, वो भी चीज करो, अपने एजुकेशन का इफेक्ट होता, क्या मतलब है? हम जाकर यहाँ से पूरा चौबीस घंटा काम कर रहे हैं, लेकिन जो जिस प्राइम चीज के लिए दरभंगा किस लिए आए हो, कहाँ घर है तुम्हारा? आ? दरभंगा किस लिए आए हो? तो फिर तो प्राइम चीज को छोड़ करके सेकेंडरी चीज पे जा रहे हो। पढ़ने से एसोसिएट हम मान रहे हैं, इसका मतलब ये थोड़ी नहीं है कि सबको मेन चीज को छोड़ करके और जो एसोसिएट चीज उस पर जाके तुम फोकस करो। हम मना तो नहीं करते किसी को, जाओ, लेकिन अब तुम पढ़ोगे नहीं, अब तुम वहां जाके टाइम वेस्ट ही कर रहे हो और वो इफेक्ट यहाँ हो रहा है। चीजों को मैनेज करो, इवनिंग करो, क्या दिक्कत आ रही है? जरूरी है नाइट करना, इवनिंग करो। दो बजे के बाद तो फ्री रहते हो ना जी, वहां भी कहीं जाते हो? अरे बड़े दो बजे के बाद कहाँ जाते हो? तो फिर तो उस टाइम कहाँ नहीं जाते हो?
आ? क्योंकि तुम लोगों को बस अपने आप को गुलामी करने की आदत हो गई है। ओपन बोलते हैं तुम लोग, भाई हमको नहीं चाहिए, हमको सीखना है ना, तो हम अपने टाइम से आएंगे, तुमको सिखाना तो सिखाओ, नहीं तो बहुत सारा हॉस्पिटल फ्री में बैठेंगे तो बहुत सारे लोग बैठे हुए। जब सीख जाओगे ना यार, कुछ पैसों के चक्कर में अपना करियर को बर्बाद मत करो, हम बार बार कह रहे हैं। तुमको अभी लग रहा होगा कि बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ये करियर को चौपट कर रहे हो। तुम उस जगह जाओ भाई जहां पर हमको पैसा नहीं चाहिए। अच्छा कमाना तो शुरू में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में काम करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा ही ना। और अभी क्या जो सेकेंड सेमेस्टर में क्या कर लोगे? जब कंपाउंडर बनना था तो पढ़ना ही मत आते। हाँ? थोड़ा दिमाग लगाओ, पढ़ो, तो जा करके वहां बस दांत खोलोगे सर्जरी में आके कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो ये जो है क्या है भाई, इसका जो वाइडनेस है वो क्या है, ज्यादा है, और लेंथ इसका हम इस चीज को याद रखो। अब देखो यहाँ पर हम शेप की बात करते हैं, है क्या कि जो Cecum है, अब कौन सा Cecum में शेप की बात, हाँ Cecum का शेप थोड़ा अलग होता है, बर्थ से पहले अलग होता है और बर्थ के बाद चेंजेस आता है उसके अंदर में, है ना। तो अलग अलग शेप की अगर हम लोग बात करें तो सिंपल सा पहले लिखते थे it is a dilated, है ना, पेंडुलस सैक, मतलब एक तो डायलेटेड और पेंडुलम की तरफ नीचे में, क्योंकि नीचे उसके नीचे कुछ है, Cecum के नीचे यहाँ क्या है, कुछ नहीं है, ये अपेंडिक्स नीचे मत समझो इसको, ये पीछे जाके अटैच है, है ना, तो आ रहा है इधर, लेकिन नीचे जो की बात करो तो ये क्या है, बिल्कुल तो एक तरह का डायलेटेड पेंडुलस सैक है inferior to the ileocecal junction, जो इधर से आया इलियम इलियोसिकल जंक्शन से नीचे एक पेंडुलम की तरह लटकता हुआ, सिंपल सा ऐसा समझ लो कि ये मान लो ये है असेंडिंग कोलन ऊपर, और ये नीचे जो था वो, और इधर से क्या इलियोसिकल जंक्शन। अब ये इलियोसिकल जंक्शन से नीचे ये जो पूरा पार्ट है एक तरफ का क्या है, पेंडुलम या सैक लाइक स्ट्रक्चर से बना हुआ, ठीक है। तो ये चीजें देखने को मिलता है। अब इसके शेप में अगर हम लोग आगे बात करें सेकंड इंफीरियर, अब यहाँ पे बर्थ के टाइम पे बात करें, at a birth it is a conical. Birth के टाइम पे अगर हम लोग देखेंगे, देखो बर्थ के टाइम पे देखिए वो इस तरह का देखिएगा, कैसा दिख रहा है बर्थ के टाइम पे, ऐसा लग रहा है कि ये ऊपर से नीचे बल्ज नहीं है, वो नीचे से नैरो होता हुआ आ रहा है और ये इस तरह से बल्ज होकर के यही पड़ता है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। तो अपेंडिक्स सिस्टम एक तरह का क्या कंटिन्यूएशन है at the time of birth. तो बर्थ का मतलब क्या है, बर्थ से पहले भी ऐसा था, फीटल लाइफ में क्या होगा, ऐसा ही होगा, है ना। तो फीटल टाइप, इसको नाम ही रखा है, this is a fetal type. कुछ लोगों में आगे मैं बताऊंगा, कुछ percentage two percent to three percent population में यही पैटर्न रह जाता है लोगों में अंदर, सेम पैटर्न, कॉमन पैटर्न अलग है। तो सिंपल अभी समझो, कभी कोई अगर बताए फीटल पैटर्न है Cecum है किसी का, तो समझ लो क्या मतलब है कि वो कॉनिकल है, कौन सा समझते हैं, ऊपर से तो ब्लंट है, नीचे की तरफ एकदम पॉइंटेड हो चुका करके अपेंडिक्स उसी का कंटिन्यूएशन में आ जाता है। तो पहला चीज क्या होता है, at the birth is a conical in shape. तो हमेशा चाहे कोई भी हो, जितने लोग जन्म ले रहे हैं हम लोग, सबका जो है, क्या कहते हैं, जो at the time of birth या फीटल फेज में हम लोग बात करें तो वो क्या होता है, कॉनिकल ही होता है, बाद में जाके चेंजेस होता है ना।
And later its cecal growth result in the formation two saccule. अब बाद में चल के क्या होता है कि दो, दो सैक्यूल बन जाता है। सैक्यूल मतलब का सिंपल समझो पाउच बन जाएगा। ऐसे मान लो अभी ये कॉनिकल है, ऐसे है, सीधा है, ऐसे चल। अब यहीं से इसका एकदम बढ़ने लगेगा, बढ़ने लगेगा, तो इधर आकर के कुछ इस तरह से ऐसा बन जाएगा। तो एक इधर एक इधर, तो एक क्या होगा राइट साइड, एक क्या हो जाएगा इसको लेफ्ट। हम यहाँ पर मान लो तो एक को हम लोग राइट यहाँ पे नाम नहीं देखे और एक को लेफ्ट। तो सीधा कह रहा है कि जैसे ही हम लोग देखते हैं जो कॉनिकल शेप होता है लेटर, यानी बाद में चल के अगर फिर हम देखें जो Cecum है ग्रोथ करता है जब है, तो उस ग्रोथ के रिजल्ट में हम देखते हैं उसके अंदर में दो क्या बन जाता है, सैक्यूल्स बन जाता है। मतलब समझो कि पाउच लाइक बल्जिंग होने लगता है, पाउच लाइक दोनों तरफ का होने लगता है, पाउच लाइक बल्जिंग, जिससे टू सैक्यूल का formation on either side of the anterior, either side of the anterior taenia coli, यानी जो एंटीरियर टीनिया कोलाई है उसके साइड में बीचे बीच क्या हो जाएगा, टीनिया कोलाई हो जाएगा। इस टीनिया कोलाई के दोनों तरफ है ना, टीनिया कोलाई एक मार्जिन हो गया समझ लो, इसके दोनों तरफ क्या होने लगेगा, बल्जिंग सैक्यूल का सैक्यूल जिसको हम लोग कह सकते हैं, इस सैक्यूल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा। और यही फॉर्मेशन जब आगे बढ़ता जाएगा तो एडल्ट टाइप कह लो या नॉर्मल टाइप या टाइप थ्री उसको हम लोग बोलते हैं का फॉर्मेशन कराएगा। अब यहाँ पर एक चीज और देखो, कह रहा है कि जब ये बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है ये बढ़ा, अब ये फीटल टाइप है ना, यहाँ पर क्या फीटल टाइप जिसको कॉनिकल बोलते हैं, और इस पूरे चार टाइप का हम लोग देखते हैं Cecum होता है। कितने टाइप का, तो इन जनरल आपको नहीं याद है, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, टाइप फोर। तो पहला को हम लोग बोलते हैं क्या फीटल टाइप, दूसरा को क्या इन्फेंटाइल टाइप। अब इन्फेंटाइल मतलब जस्ट जन्म हुआ तुरंत तो एक बाइक यहाँ ऐसा तो नहीं बनेगा, तो एक तरह का पैटर्न चेंज होता है ना। उसके बाद right caecal position normal type, ऐसे नॉर्मल लोगों में होता है, और एक्सर्गेटेड टाइप है ना टाइप फोर, कुछ लोगों में कुछ और एक्सर्जेशन हो जाता है, तो मैं बताऊंगा क्यों होता है वैसा सब कुछ। तो बेसिकली चार पैटर्न जो सबसे कॉमन एट्टी नाइनटी परसेंट लोगों में ये देखने को मिलेगा कि तुमको इस टाइप का क्या होगा, जो अल्ट्रासाउंड करोगे या ऑपरेट कर रहे हो ओपन हुआ तो देखने को मिलेगा। तो वहां पर ये जो पैटर्न है नॉर्मल टाइप, यानी type three is a normal type of caecum. अब अभी तो टाइप से पढ़ लिया, टाइप वन टाइप टू, अब ये समझेंगे कैसे, यही टाइप वन है, यही टाइप टू है और यही टाइप थ्री। तो पहला तो कॉनिकल दिख गया, टाइप वन है फिटर। अब ये जैसे बोला बीच में तो टिनिया है ना, टिनिया की दोनों तरफ क्या होने लगा, सर्कुलेशन होने लगा, तो एक राइट सीकल सैक्यूल और दूसरा लेफ्ट। अब ये राइट लेफ्ट में हम लोग देखो, एक राइट बना एक लेफ्ट बना, अब ग्रोथ तो होता चला जा रहा है, राइट लेफ्ट कब बन गया, इन्फेंटाइल में ही बन गया था। अब इन्फेंट मतलब क्या, बच्चा एक साल तक, एक साल तक, अब उसका तो ग्रोथ चल रहा है ना, तो उसके जो इंटेस्टाइन का Cecum का पार्ट है उसका भी क्या होगा, ग्रोथ होगा। अब साथ साथ कह रहा ग्रोथ ऑफ द, अब ये राइट एंड लेफ्ट बना, right saccule is Greater so that the appendix are pushed toward the left. अब ये राइट एंड लेफ्ट दोनों ग्रोथ करता है, देखो राइट एंड लेफ्ट दोनों ग्रोथ करता है, लेकिन राइट का जो कहता है ग्रोथ ज्यादा होने लगता है, जिसके वजह से जो अपेंडिक्स वो पुश होकर के इधर का पीछे की तरफ चला जाता है ना। जो, जो कह रहा है कि राइट ग्रोथ जो होगा वो राइट सैकुलेशन का जो राइट सैक्यूल्स है, right saccules is a greater so that the appendix is push. Appendix को क्या लगेगा, एक धक्का लगता है टुवर्ड द लेफ्ट, यानी कि इधर की तरफ है, अभी भी, अभी तो बीच बीच की तरफ है, अभी क्या अपेंडिक्स, लेकिन ये जब बढ़ने लगेगा खूब ज्यादा तो ये किधर जाएगा, ये लेफ्ट वाला उसके कंपेयर में कम बढ़ेगा। तो मतलब इधर तुम खड़े, एक आदमी इधर, एक आदमी, बीच में कोई इस तरह का चीज रखा हुआ, तो हम धक्का लगा रहे हैं तो किधर जाएगा, वो धक्का लगा नहीं रहा तो किधर जाएगा, उधर की तरफ शिफ्ट होता हुआ चला जाएगा। तो जब ये बढ़ेगा तो समझो एक तरह से क्या कर रहा है, पुश कर रहा है, तो किधर जाएगा, लेफ्ट वाला नहीं बढ़ रहा, राइट। अभी तुम देखो इधर आते हैं तो क्या बनेगा, राइट वाला ही पूरा बढ़ा हुआ है। तो ये बेसिकली क्या हुआ, टीनिया भी इस तरह से देख रहे हो रोटेट होकर के शिफ्ट कर रहा है, अपेंडिक्स भी कहाँ चला गया, इधर चला गया। तो ये राइट सैकुलेशन का, अ, जो है ना पाउच क्या लगता तो ये रिलेटिवली ज्यादा ग्रोथ करता है लेफ्ट से, है ना। तो इस वजह से अपेंडिक्स क्या हो गया, पुश कर जाता है ना पीछे की तरफ, सॉरी लेफ्ट की तरफ, जिसके रिजल्ट में क्या होगा, फाइनल रिजल्ट हम लोग कहते हैं result of the base of the appendix is attach at the posteromedial wall of the caecum. तो कह रहा कि बेस ऑफ अपेंडिक्स की हम लोग बात करें, किसकी बात, बेस नहीं, ये पूरा का पूरा अपेंडिक्स ही है, लेकिन कह रहा बेस की अगर हम लोग बात करें तो इससे ज्यादा अच्छे से समझो। यहाँ अपेंडिक्स में अगर हम लोग बेस की बात करें, कह रहा पोस्टेरोमीडियल वॉल। अब देखो यहाँ पर इस इमेज में बहुत ज्यादा, हम्म, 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 यही रहने दो, इसको ज्यादा अच्छे से बताया नहीं, चलो हाँ। तो यहाँ पर देखो कि अपेंडिक्स आया, अब यहाँ से तो इंटर किया है ना, यहाँ से अपेंडिक्स क्या किया है, ऐसे जा रहा है, इंटर कर रखा है, एंटर हुआ और थोड़ा सा अंदर तो क्या होगा ना, अब यहाँ पर मान लो अपेंडिक्स ओपन हुआ, अब ये पूरा जो आगे का वॉल है Cecum का क्या है, और ये आगे होगा फिर क्या होगा, साइड का, फिर तो ये अटैच किधर है, पीछे की तरफ से अटैच, और पीछे में अगर पीछे पीछे लाइन डाल दो, अगर ऐसे हम खड़े हैं तो इधर वाला क्या होगा, यहाँ पे Cecum है, लेफ्ट राइट मीडियल लेटरल में बात करना, यहाँ पर Cecum है और बीचों बीच लाइन डाल दिया, तो इधर वाला एरिया क्या होगा, मीडियल, इधर वाला, तो पीछे का जो दीवार है उस दीवार को हम दो हिस्से में बांट दिया, इधर वाला, तो मीडियल वाल हो गया। तो अपेंडिक्स का जो रूट है कह रहा कि ये Cecum के पीछे जाके अटैच होता है, कहां पर, पीछे वाले दीवार पे अटैच। और पीछे वाले में कोई पूछे किधर भाई, कि मीडियल की तरफ या लैटरल की तरफ, तो क्या बताना, तो इसलिए बोलते हैं कि appendix are attach on the posteromedial wall of the caecum. मैं पढ़ाऊंगा अपेंडिक्स के भी चार पांच, आ, पोजीशंस, लेकिन रूट एक ही जगह अटैच, रूट कहीं नहीं जाएगा, रूट क्या होगा, रूट एक ही जगह होगा, अपेंडिक्स के पोजीशन क्लॉक्स वाइज है, चार पाँच अलग अलग इधर है, इधर है, इधर है, वो अलग रेट्रोसिकल अलग अलग स्प्लेनिक है, बहुत अलग अलग देखने को मिलेगा। बट रूट जो है, है ना, जैसे घड़ी का कांटा का क्या होता है, रूट एक ही जगह होता है, बाकी उस पर क्या होता है, वो मूव करता हुआ, उसके जो होता है वो जो वो मूव कर रहा हुआ उसका निडल। तो सेम एज हम लोग अपेंडिक्स में डिटेल उसकी बात करेंगे। तो अभी सिर्फ ये समझने की कोशिश करना है कि जब फीटस था तो अपेंडिक्स कहाँ था, इन्फेंटाइल आया तो कहाँ आया, और नॉर्मल टाइप आया, एडल्ट मतलब आ गया तो कहाँ गया। अब ये हुआ क्यों, क्योंकि पहला चीज तो दोनों के अंदर जैसे ग्रोथ होने लगा तो सैकुलेशन बना, उसमें एक सैकुलेशन का बढ़ने लगा, तो ये इसको किधर शिफ्ट कर दिया, लेफ्ट की तरफ धक्का लगा कर दिया। चलो ये चीज क्लियर है, ठीक है। अब ये टाइप ऑफ ये बात है तो वही चीज, अब टाइप को हमको डिफ्रेंशिएट करने की जरूरत है ना इसको। अब ये टाइप डिफ्रेंशिएट करने तो कह रहा है जो कॉनिकल टाइप है वो लगभग कितने परसेंट में होगा, टू परसेंट पॉपुलेशन बड़ा कम है, ज्यादातर बर्थ के बाद लोगों को ठीक हो जाता है, नॉर्मल टाइप में जाएगा। Conical and appendices at its apex. तो कभी आप देखो, अब क्वेश्चन ये आएगा कि कॉनिकल टाइप में अपेंडिक्स कहाँ होता है, तो उसके अपेंडिक्स एट इट्स अपेक्स, उसके अपेक्स पे था अपेंडिक्स, ठीक। इन्फेंटाइल जो थ्री परसेंट लोगों में हो सकता है कि रह जाए, होता तो एक फेज है, सबको आएगा चेंज हो जाएगा। इसमें कहा caecum is a quadrate shape, देखें Cecum कैसा दिखने को लगता है, लगभग लगभग कह रहा है कि क्वाड्रेट टाइप दिखने लगता है, क्वाड्रेंगुलर दिखने लगता है, शेप के बेसिस पे बात करें, in shape. And their appendix is attach at the depress bottom, है ना। अब इस दोनों का जो डिप्रेस बॉटम है, यानी इधर से एक आया था और इस दोनों का जो डिप्रेस बॉटम है, इस डिप्रेस बॉटम में क्या अपेंडिक्स अटैच हो। तो कोई तुमसे पूछे कि टाइप टू या इन्फेंटाइल टाइप ऑफ Cecum जो होगा उसमें जो है क्या कहते हैं कि अटैच अपेंडिक्स होगा वो कहाँ होगा, तो उसके में जो अटैच अपेंडिक्स होगा वो किसमें होगा, तो दोनों सैकुलेशंस के मिड में जो डिप्रेशन है उस डिप्रेशन के साथ अपेंडिक्स का होगा अटैच रहेगा, ठीक है। तो ये भी पहचाना, देखो फिगर देख के बता सकते हो, अगर तुमको ऐसा नहीं रखा जाए सिर्फ फिगर, भाई इस कौन के तरह निकला कॉनिकल Cecum, ये आ, मतलब कि क्या कहते हैं, अ, क्या कहते हैं कि फिटल टाइप हो गया या कॉनिकल टाइप हो गया। ये देखो सेंटर में लगा हुआ, तो इसको देख के समझ में ये कैसा इन्फेंटाइल Cecum हो गया, है ना। चलो अब जो नॉर्मल टाइप है, जो टाइप थ्री कह सकते हो, वो एट्टी टू नाइन, जो लगभग मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन में ऐसा होगा। यहाँ का राइट सर्कुलेशन इज लार्ज, हमने देखा है राइट सर्कुलेशन क्या हो गया, राइट साइड वाला बढ़ गया। And appendices with attach on the posteromedial wall, देखो यार आ गया ना, पोस्टेरोमीडियल वॉल या posteromedial aspect of the above two centimetre of the ileocecal junction. जो इलियम इधर से आ रहा है, इलियम इधर से आ रहा है ना, इससे टू सेंटीमीटर एबव ऊपर जाएगा, कहां जाएगा, two centimetre above from the किससे, इलियोसिकल जंक्शन से ऊपर जाकर के, और कहा पोस्टेरो मीडियल वॉल पे जाकर। उसके बाद एग्जैजरेटेड है जो फोर टू फाइव परसेंट में देखने को, इसमें कहता है राइट सैक्यूल्स इज अ, है ना, इमेंसली लार्ज, मतलब काफी बेसिकली इनलार्ज, एक होता है कि लार्ज हो गया और ये बहुत ज्यादा लार्ज हो गया, and left saccule is absent, left saccule complete absent हो गया। The appendix is attached just below the ileocecal junction, just below. अभी मैं तुम्हें बताया कि अपेंडिक्स जो है यहाँ पर देखो, यहाँ से यहाँ अगर मारते यहाँ से इलियम आ रहा है, है ना, तो ये तो अभी खैर एंट्री दिखा रहा है, बट अटैचमेंट इलियम से वन सेंटीमीटर एवब दिखाना, लेकिन यहाँ पर क्या इसके जस्ट इस, इसके जस्ट बिलो है, ऊपर नहीं, जो इलियोसिकल जंक्शन उसको क्या है, यहाँ से इलियोसिकल जंक्शन आया और इसके जस्ट बिलो यहाँ पर देखने को। अब यहाँ पर हुआ क्यों, तो यहाँ ये होगा राइट वाला सैक्यूल बहुत ज्यादा बढ़ गया और लेफ्ट वाला क्या हो गया, एब्सेंट ही था, वो था ही नहीं। तो जाहिर सी बात है, एक तो है कि एक तो इधर वाला खूब तेजी से बढ़ रहा है, उधर से जो थोड़ा सा उसको होल्ड कराता रोकता वो है भी नहीं, तो बहुत तेजी से क्या होगा, लेफ्ट की तरफ और भी ज्यादा पुशड हो जाए। तो जनरली तो तुमको ये याद रखना है जो नॉर्मल टाइप है उसके, बाकी अपेंडिक्स का जो पोजीशंस होगा वो हम लोग डिटेल में आगे की क्लास में हम लोग बात करें। अब आता है रिलेशंस, कि भाई रिलेशंस क्या होगा, है ना। रिलेशन में अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहली बात यह आती है कि मैंने शुरू से बताई, कोई भी रिलेशन के लिए हम लोग बात करें क्या, विसरल रिलेशंस और पेरिटोनियल रिलेशन, है ना। पेरिटोनियल रिलेशन क्या, जो उसका मेम्ब्रेन है उसको, सॉरी हाँ, विसरल रिलेशन मतलब ये पहले विसरल है ना, तो उसके आसपास कौन कौन सा ऑर्गन, मसल्स, नर्व, इनॉल, जो भी चीजें हैं, शॉर्ट फ्लैशी पार्ट्स है, उन सारी चीजों के बाद में बात करते हैं। और विसरल मतलब उसके साथ कवर्ड करने वाला पेरिटोनियल की हम लोग बात करते हैं, ठीक। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग रिलेशन में अगर हम बात करें तो विसरल रिलेशन बात करें, एंटीरियर की तरफ देखो, कह सामने में क्या मिलेगा, Cecum के सामने। अब वो नॉर्मल टाइप थ्री वाला याद रखोगे किसको, क्योंकि जनरल तो वही है ना, तो टाइप थ्री वाले में आगे की तरफ कह रहा है, यहाँ पर अगर हम लोग देखते हैं तो कह रहा है कॉइल्स ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, क्योंकि जेजुनम उधर से इलियम आके मिला है यहाँ ना, इलियम से आकर के मिला है यहाँ पर, तो थोड़ा बहुत कॉइल्स ऑफ ये मान लो है ना, इधर से आकर के इलियम क्या हुआ, तो इसके कुछ कॉइल्स वगैरह यहाँ पर एंटीरियरली इसके सामने में क्या देखने को मिलेगा, ठीक है। ग्रेटर ओमेंटम, ग्रेटर ओमेंटम तुमको पता है स्टोमक के साथ, ग्रेटर ओमेंटम जो स्टोमक के ग्रेटर कर्वेचर के साथ अटैच होकर के क्या कहते हैं कि जो पेरिटोनियम वो आके देखने को मिला, और सीधा सीधा एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल क्या दिखेगा, बाकी क्या दिखेगा, एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल। तो एंटीरियर में बहुत ज्यादा रिलेशन नहीं, major is in the posterior relation. तो पोस्टीरियर रिलेशन में हम लोग अगर जब बात करेंगे तो कह रहा है कि पहला चीज तो right psoas majors and iliacus muscle, दो मसल्स है। यहाँ से अगर हम लोग देखें तो पहला यहाँ पे जस्ट पोस्टीरियर रिलेशन भी दे रखा है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो पीछे से ये मसल्स बेसिकली तुम देख रहे हो, ये सोआस मेजर्स मसल्स में बेसिकली काउंट हम करते हैं, और दूसरा यहाँ पर इलियकस मसल्स। एक मसल देखोगे कि इधर से आ रहा है, है ना, एक मसल्स अगर तुम देखो तो यहाँ पर है ना। तो एक मसल्स इधर से आ रहा है, इलियकस मसल्स, है ना, इधर से ऐसे आ रहा है, ये मसल्स का बंडल बना, और एक मसल्स किधर से आ रहा है, इधर से आ रहा है। तो ये सोआस मेजर्स हो गया, है ना, और ये क्या होगा, इलियकस। कि दोनों मसल्स किसके पीछे, और यहाँ पर ये डॉट डॉट स्ट्रक्चर है ब्लैक से, यही है Cecum, याद रखो ये क्या Cecum है, ठीक है। तो ये डॉट डॉट स्ट्रक्चर है, इसके पीछे जो जो भी रिलेशन में आ रहा सब इसके किसके में रिलेशन, पोस्टीरियर में। तो पहला क्या है, दो मसल्स है जिसको इलियकस मसल्स कह सकते, एक iliacus muscles and psoas major muscle. Femoral nerve, lateral cutaneous nerve of the thigh and the genitofemoral nerve on the right side, सब कुछ। अब यहाँ देखो एक जो पीला पीला सब नर्व का इंडिकेशन येलो कलर ही जनरली देखे, lateral cutaneous nerve of the thigh ये आ रहा है, और जाहिर सी बात है किधर से, Cecum के पीछे से आ रहा है पहला। जेनिटोफेमोरल नर्व ये देखो, जेनिटोफेमोरल नर्व ये भी किधर से आ रहा है, पीछे देखने को मिल रहा है, ठीक है। चलो ये पे एक्सटर्नल इलियक आर्टरी, ये कॉमन जब लोग तुमको पढ़ाएंगे याद होगा, है ना, अयोटा आया था, कॉमन इलियक आर्टरी आया था, कॉमन इलियक आर्टरी फिर से क्या होगा, डिवाइस एक्सटर्नल एंड इंटरनल या डीप करके हम लोग बताएंगे। तो यहाँ एक्सटर्नल जो वो थोड़ा किधर से आ रहा है, Cecum के पीछे से आ रहा। ऊपर राइट गोनाडल वेसल्स है ना, राइट गोनाडल वेसल्स ऊपर से आ ही रहा है, तुमको पता है एओर्टा से निकला होगा तो भाई राइट गोनाडल वेसल्स भी आ ही रहा है। तो यहाँ पर ये इधर से पोस्टरली आता हुआ देखने को मिलेगा। फिमोरल नर्व ऑलरेडी तुमको दिख रहा है, यहाँ पर फिमोरल नर्व देखने को मिलेगा, ठीक। तो ये कहीं ना कहीं किसके पास रिलेट कर रहा है, ये सबका सब स्ट्रक्चर क्या है, पोस्टीरियर साइड ऑफ देखने को मिला किसमें, तो पोस्टीरियर ऑफ the Cecum के अंदर में देखने को मिला। तो ये एक विसरल रिलेशन की बात होगी। अब विसरल रिलेशन के बाद अगर हम लोग बात करेंगे तो क्या होगा, पेरिटोनियल रिलेशन। जो अभी देख रहे थे वो क्या था, विसरल रिलेशन। अब आता पेरिटोनियल। पेरिटोनियल रिलेशन का मतलब है कि भाई उसके ऊपर जो पेरिटोनियम का कवरिंग है वो कहां पर है, कैसे है, नहीं है, उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। पेरिटोनियम एक वर्ड जो इजिली तुम लोग समझ रहे हो, मेरे ख्याल से पेरिटोनियम बोलने से कुछ नया नहीं लग रहा होगा, है ना। एक ऐसा मेम्ब्रेनस शीट है जो जगह जगह पे, हर जगह पे जीआईटी के अंदर में क्या कर रहा है, वो कवर कर रहा है, हर ऑर्गन को बेसिकली कवर कर रहा होता है मोस्टली हम लोग देखते हैं। जो नहीं कर रहा था रेट्रोपेरिटोनियल इन ऑल सब कुछ आता है। तो सबसे पहला हम ये लिखता है कि पेरिटोनियल रिलेशन में कि 90% ऑफ द इंडिविजुअल्स, है ना, जो ninety percent of individual cecum is a completely surrounded by the peritoneum, यानी मैक्सिमम लोगों में हमने ये देखा है जो पेरिटोनियम है वो Cecum को लगभग लगभग 90% जो पार्ट कह सकते हैं 90% इन इंडिविजुअल्स के अंदर में लोगों में वो पूरा का पूरा कंप्लीटली, यानी 100 लोगों में बात करें तो 90 लोगों के अंदर में पूरा का पूरा जो आ, ए, क्या कहते हैं कि Cecum है वो पेरिटोनियम से क्या है, कवर है। पहला चीज ये बात आ गई, ठीक है। इन 10% बेसिकली कहता है अगर कुछ लोगों में अगर नहीं है, लगभग 10% पॉपुलेशन में कहता है कि अगर नहीं है, the upper part is posterior surface. तो ऐसा नहीं कि अपर पार्ट अगर 10% लोगों में कवरिंग कह रहा है कि नहीं है तो उसमें कहां पे नहीं उसकी बात करें, it's a posterior surface, it's a non peritoneal and less directly on the fossa iliaca, है ना।
कहने का मतलब यह है कि जो टेन, अ, नाइन्टी परसेंट इंडिविजुअल में तो भाई कंप्लीटली पूरा आगे से भी देखो, साइड से भी देखो, सब तरह से क्या लगा हुआ, पेरिटोनियल कवरिंग लगा हुआ। और टेन परसेंट पॉपुलेशन में अगर हम लोग बात करें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ उसके upper part of its posterior, यानी Cecum का अपर पार्ट जैसे होगा ना, आप जैसे ये एंटीरियर होगा, लैटरल, मीडियल जो भी हो, पीछे का पोस्टीरियर वॉल था, तो पोस्टीरियर वॉल में समझ लो एक तरह का पोस्टीरियर के पोस्टीरियर सरफेस कह सकते हो, पीछे की तरफ जो पीछे में अगर ये मान लो पूरा का पूरा पोस्टीरियर, सपोज यहाँ से मान तो पोस्टीरियर को दो डिवीजन हम लोग कर देते, तो अपर एंड लोअर हो गया। तो अपर पार्ट इस पोस्टीरियर सरफेस नॉन पेरिटोनियल, यहाँ क्या होता है पेरिटोनियल नहीं है, जो कि अराउंड सिर्फ और सिर्फ कितने परसेंट पॉपुलेशन में मिलेगा, टेन परसेंट पॉपुलेशन में देखने को मिलेगा ना। Directly on the fossa iliacus, है ना, यहाँ पे डायरेक्टली कांटेक्ट होता है, फासा, फासास देखने को मिलता है इलियक का, तो इसलिए फासा इलियाका उसका नाम है प्रॉपरली, ठीक है। अब यहाँ पर जो पेरिटोनियल्स है वो पेरिटोनियल्स कुछ फोल्ड्स बना रखे हैं, क्या बना रखे हैं, फोल्ड्स बना रखे हैं। तो वही चीज कहता है पेरिटोनियल फोल्ड्स बेसिकली इसमें देखने को मिलता है, जो रिलेशन रखता है Cecum के साथ the terminal part of the ileum. अब देखो जो टर्मिनल पार्ट है इलियम का, तो इलियम टर्मिनेट कहाँ कर रहा था, हम कल और हर क्लास में पढ़ रहे हैं, इलियम Cecum में आके टर्मिनेट कर रहा था, इलियोसिकल जंक्शन बन रहा था। अब इलियम की बात करें तो ये यहाँ से अगर इलियम ऐसे है, है ना, यहाँ के टर्मिनेट हुआ, लेकिन क्या इससे पहले भी तो इलियम होगा ना, इलियम तो बड़ा सा था ना, आ रहा था, आ रहा था, हम लोग टर्मिनल पार्ट ऑफ इलियम की बात कर रहे हैं। तो कह रहा है जो टर्मिनल पार्ट ऑफ इलियम्स है वहाँ पर हम लोग देखते हैं कुछ पेरिटोनियल क्या कहते हैं कि रिलेशन Cecum के साथ देखने को मिलता है, किसका, तो वही पेरिटोनियम एक फोल्ड के शकल में होता है, किस शकल में होता है, फोल्ड के शकल में होता है। सबसे पहला तो सुपेरियर इलियोसिकल फोल्ड, तो यहाँ पर तुम देख भी सकते हो सुपेरियर, सुपेरियर इलियोसिकल फोल्ड करके एक नाम जो है, तो यहाँ पे प्रॉपर अगर तुम देखो इसको तो यहाँ पर देखो ये अगर शीथ है तो ये इलियम है, ये क्या है, इलियम है, इधर भी क्या हो गया, इलियम है। अब यहाँ पर हम लोग देखें सुपेरियर, यहाँ पर देखो ऐसा लग रहा है कि एक शीथ इधर आकर के क्या हुआ, अटैच्ड हुआ ऐसे, यहाँ पर अटैच है ना, तो ये एक शीथ अटैच, लेकिन ये वो नहीं, क्योंकि हमने क्या बोला पेरिट, इसको क्या करेगा, इस फोल्ड्स के अंदर में जा कोई फोल्ड, तो इसके ऊपर देखो ये लाइन के बाद अगर ये फोल्ड आ रहा है तो ये ऐसे आकर पूरे इलियम पे कवर कर रहा है, लेकिन यहाँ पर वो एक सिर्फ अटैचमेंट इलियम पे नहीं कर रहा है। तो ये जो शीट है यहाँ पर टर्मिनल पार्ट बोला ना, तो टर्मिनल जो एकदम टर्मिनेट कर रहा होगा टच के पार्ट में, वहाँ पर एक क्या है, इलियम सुपेर, सुपेरियर इलियोसिकल फोल्ड, यानी इलियम और Cecum के साथ ये क्या हो रहा है, दोनों के बीचों बीच आ रहा है। तो यहाँ पर देखें जिसको हम वास्कुलर फोल्ड ऑफ Cecum के नाम से भी जानते हैं, क्या नाम जानते हैं, और वास्कुलर फोल्ड। तो एक फोल्ड देखने को मिल गया Cecum के पास। दूसरा सेम देखें तो इंफेरियर इलियोसिकल फोल्ड, क्या है, इंफेरियर इलियोसिकल फोल्ड। अब इंफेरियर इलियोसिकल फोल्ड देखने को मिलेगा तो ये देखो नीचे की तरफ आ जाओ तो यहाँ पर देखो ये जस्ट यहाँ पर ऐसा सिंपल सा तुम याद रख सकते हो कि ये चीजें जो है आ, क्या कहते हैं, जो इलियम है इसके ऊपर से जा रहा तो सुपेरियर है, इसको नीचे से जा रहा तो सिंपल क्या इंफीरियर। तो सुपेरियर इलियक और इंफीरियर इलियक क्या कहते हैं कि फोल्ड्स देखने को मिले, जिसको हम जिसको हम ब्लडलेस फोल्ड ऑफ ट्रेवर्स के नाम से भी जानते हैं। ये देखो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन यही से पूछा बहुत ज्यादा है, जो नया नाम होता है ना वहां से एमसीक्यू एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं ना कि भाई ऐसा तो सुपेरियर इंफीरियर तो बड़ा आसान नाम है, सबको याद हो जाता है। तो कोई पूछ दे what are the bloodless fold of a Treves, ये क्या है, तो it is a peritoneal fold. वो कहां पर भाई, तो इंफीरियर में Cecum और टर्मिनल पार्ट ऑफ इलियम के पास यहाँ पे अटैच हो, दो फोल्ड हो गया। तीसरा क्या है, सीकल फोल्ड, सीधा नाम ही है सीकल फोल्ड। अब सीकल फोल्ड का मतलब ये सीकम्स के साथ ही देखने को मिलेगा। तो यहां पर अगर हम लोग देखें, एक मिनट, हाँ, पोस्टीरियर सीकल फोल्ड, तो इसके सीकल फोल्ड में हम लोग देखें एंटीरियरली और पोस्टीरियर दोनों को, ये प्रॉपर Cecum का पार्ट है, ठीक है। अब ये Cecum के बाद अगर तुम इस चीज को देखो अगर सही से, तो Cecum ऐसे पलट के, मतलब ये ऐसे था ना, जस्ट इसको समझो क्या पलट के, तो Cecum था, और यहीं पे टीनिया वगैरह है, टीनिया जाकर के आगे अपना चला जाएगा, फिर नीचे टीनिया के साथ नीचे यहाँ से वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स अपोजिट यहाँ पर दिखाया गया। ये टर्मिनल पार्ट ऑफ इलियम है जो पीछे से हम लोग देख रहे हैं। इसके ऊपर तो फोल्ड था ना, एक सुपेरियर फोल्ड एक इंफीरियर फोल्ड था, है ना। तो ये जो उलट के हम लोग देख रहे हैं, तो पीछे के साइड में यहाँ पर एक क्या देखने को मिलता है, फोल्ड मिलता है। तो पोस्टेरियरली जो ये देखने को मिलता है तो सी, आ, क्या कहते हैं, सीकली फोल्ड है, इसका पोस्टेरियर सेगमेंट है। ये क्या है, इससे कुछ एंटीरियर सेगमेंट्स भी होते हैं, तो नाम एक ही है, सिर्फ सीकल फोल्ड उसको बोलते हैं। आगे पीछे होने से फिर उसको सब डिवीजन कह सकते हैं कि एंटीरियर और पोस्टेरियर है। तो ये तीन जो है वो पेरिटोनियल फोल्ड देखने को यहां पर मिलेगा, ठीक है। अब आते हैं हम एक यहां पर चीजों को देखते हैं, करा interior of Cecum,
Cecal fold posterior side से मिलेगा।
हाँ पोस्टीरियर एस्पेक्ट और इंफीरियर दोनों में देखने को मिलता है।
ये
तो यहाँ पे जो इस फिगर में देखने को मिला वो पोस्टीरियर सीकल फोल्ड के बारे में बात किया गया है ना, इस इमेज में समझाया गया। अब इसके बाद जो हम लोग देखेंगे वो कह रहा है इंटीरियर ऑफ Cecum. इंटीरियर का मतलब ये हुआ कि अभी जो भी चीज हम लोग पढ़ रहे थे कहाँ देख रहे थे, बाहर बाहर, बाहर में फोल्डिंग है, बाहर में आ, क्या कहते हैं कम्युनिकेशन है, बाहर में क्या क्या रिलेशन है, ये देख रहे। अब मान लो Cecum के अंदर चले गए, कहाँ चले गए, inside of caecum, that means interior of caecum. तो अंदर जाने के बाद Cecum में क्या देखने को मिलेगा, तो बेसिकली कह रहा है कि जब हम इंटीरियर में जाते हैं प्रेजेंट टू, दो बेसिकली ऑरिफिसेस देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिला, दो ऑरिफिसेस, मतलब दो ओपनिंग्स एक तरह का देखने को मिलेगा। और एक बात हम लोग करते हैं, एक जिसमें हम लोग देखते हैं, एक को होता है इलियोसीकल ऑरिफिस, दूसरा क्या होता है अपेंडिकुलर ऑरिफिस। यानी इलियम और Cecum के साथ जो एक ओपनिंग है वो देखने को मिलेगा, एक अपेंडिक्स और इसका जो ओपनिंग होगा उसके अंदर में वो देखने को मिलेगा, तो दो इसमें देखने को मिलेगा। अब एक एक करके अगर हम लोग बात करें द इलियोसिकल ऑरिफिस, पहला क्या आएगा इलियोसिकल। इलियोसिकल ऑरिफिस मतलब समझ रहे हो, यानी जहां पर इलियम आ रहा होगा और Cecum में एंटर किया, उसके जो ओपनिंग है उस ओपनिंग की बात हो रही है। मेरी बात को अब कह रहा मैं यहां से ट्यूब है, यहां से ट्यूब है, अब यहां से ये Cecum है मान लो, तो यहाँ पे जो बात हो रही है जस्ट सिर्फ और सिर्फ ओपनिंग की, ना कि इससे आने वाले और इसके अंदर की। ये जो वॉल पे जब हम लोग आएँगे तो इस वॉल पे ओपनिंग दिखेगा ना, तो ये ओपनिंग कैसा दिखता है, क्या मार्जिन है नहीं, उन सारे के लेकर के हम लोग बात करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहला चीज अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या है, इलियो सीकल ऑरिफिस जो प्रोमिनेंट फीचर्स इसके अंदर में देख रहे हो, इंटीरियर ऑफ the caecum है ना, बेसिकली प्रोमिनेंट होता। अब इसका क्या क्या चीज है, तो सबसे पहला अगर हम लोग बात करें तो क्या था, about two point two point five centimetre transversely, यानी 2.5 सेंटीमीटर लेंथ है ट्रांसवर्सली। तुम अगर ये देखो यहाँ पर ये ट्रांसवर्स देखने में भी लग रहा है, इलियोसिकल ऑरिफिसेस है, ये क्या है, ये जो इलियम इधर से आया है, इलियम इधर से आया ना, तो ये जो ओपन हुआ, अब यहाँ पे क्या हुआ कि मान लो Cecum का वॉल था, वॉल को कट किया और उसको हटा के रख दिया, अब अंदर का क्या होगा, इंटीरियर दिखने लगा। तो इस इंटीरियर में ये जो तुम्हें दिख रहा है ये क्या है, ओपनिंग है। किसका ओपनिंग है, इलियोसिकल ऑरिफिसेस, इलियोसिकल, जिसमें इसका जो लेंथ है ये ट्रांसवर्स देख रहा है, ये ट्रांसवर्स लेंथ यहाँ पर, तो कभी भी याद रखना कि अगर हम लेंथ याद रख रहे हैं तो किस एंगल में, क्योंकि हो सकता है वर्टिकल लेंथ हो कहीं पे कोई ओपनिंग का, तो इलियोसिकल का ट्रांसवर्स लेंथ होता है जो लगभग हम लोग कितना देखते हैं 2.5 सेंटीमीटर ट्रांसवर्स लेंथ। अब दिस इज ना, this opening is a guarded by a ileocecal valve. देखो गार्ड करना बड़ा जरूरी है। फंक्शनली तुम सोचो कि इलियम यहां पर है, है ना, और सॉरी Cecum यहां पर है और इलियम यहां पर। अब यहां पे वाल्व नहीं रहेगा, यहां पे वाल्व नहीं रहेगा तो जो इलियम से कंटेंट आएगा वो it may be chance goes to reverse back, है ना, चांस क्या है, रिवर्स बैक करेगा। अब सोचो यहां का डाइजेस्ट और लार्ज इंटेस्टाइन स्मॉल इंटेस्टाइन सबका अपना अपना एक अलग क्या कहते हैं फंक्शनल एस्पेक्ट है। तो अगर लार्ज इंटेस्टाइन में आ रहा है तो यहां से अगर रिवर्स बैक जाएगा तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर, क्योंकि उधर से क्या वन वे फ्लो होना चाहिए, क्योंकि जीआईटी के अंदर तो जो पेरिस्टाल्टिस है वो क्या करता है, माउथ एनल साइड से लेकर क्या कहते हैं ओरल साइड से लेकर के एनल साइड की तरफ मूवमेंट होता है। तो अगर ये मूवमेंट तो सही है, तो ये मूवमेंट अगर होने लगा तो गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए वहां पर एक वॉल्व है जिसको हम इलियोसिकल वॉल्व के नाम से हम लोग बोलेंगे। क्या बोलेंगे, इलियोसिकल वॉल्व। और कोई पूछे क्या इसका काम होगा, तो ileocecal valve it prevent the back flow of the क्या कहते हैं कि content of the caecum. Caecum के अंदर जो कंटेंट उसको बैक फ्लो नहीं आने देगा। अब इस वॉल्व के बारे में बात करें, this valve has a two lips, upper and lower lips. अभी मैंने दिखाया है upper lips and lower lips की अगर हम लोग बात करें, यहां पर अगर अच्छे से देखें दो लिप्स देखने को मिल रहा है। अपर लिप्स ये हो गया ऊपर वाला, है ना, ये क्या हो गया अपर लिप, जो कि horizontal lip of ileocecal valve. Upper lips कैसा देखने में लग रहा है, हॉरिजॉन्टल लग रहा है। और जस्ट अगर इसके अपोजिट अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर लोअर लिप्स की अगर हम लोग बात करें तो ये कैसा लग रहा है, कनकेव लग रहा है। लोअर लिप्स कैसा लग रहा है, कनकेव लग रहा है। तो वहां पे लिखा हुआ तो अपर लिप्स क्या होता है, अब ये हॉरिजॉन्टल है तो कंपेरेटिवली सोचो इसका लेंथ और इसका लेंथ किसका ज्यादा होगा, नीचे वाले का होगा, तो इसलिए नीचे वाले जो लोअर लिप्स है वो क्या होगा, लार्ज होगा, कनकेव होगा, और अपर लिप्स कैसा होगा, हॉरिजॉन्टल होगा, और लेंथ वाइज क्या होगा, स्मॉल, क्योंकि ये कनकेव है तब ना इतने दूर में आ गया, इसको सीधा करेंगे तो हो सकता है यहाँ तक चला जाए लेंथ, है ना। तो इसके वजह से हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि जो, अ, वाल्व है, this is this valve container two lips, upper lip, lower lip. Upper lips कैसा है, हॉरिजॉन्टल है, लोअर लिप्स कैसा है, कॉन्केव है। अपर लिप वैसे ये स्मॉल हो जाएगा और लोअर लिप्स का हो जाएगा लार्ज हो जाएगा, ठीक। Two lips is a joint and make a caecal frenulus, basically हम लोग बोलते हैं ना। बेसिकली ये दो लिप्स जो है आपस में, है ना, ज्वाइंट है, यानी कि ऊपर वाला लिप्स और नीचे वाला लिप्स दोनों क्या, यानी ऊपर का लिप्स मान लो ये बना ऊपर वाला, ठीक है, और ये ऊपर वाला लिप्स है मान लो ये हॉरिजॉन्टल है। अब ये सिर्फ अकेला अलग हम बना रहे हैं, ये अकेला एक लिप्स है यहाँ पर है। अब ये नीचे वाला जो लिप्स है ये क्या है, लोअर लिप्स है। तो ये दो अलग है मान लो, ये दोनों आपस में ज्वाइन होगा तब ना वाल्व का फॉर्मेशन होगा। तो ये नीचे आकर के मान लो यहाँ पर ये लिप्स क्या हुआ, upper lips and lower lips आपस में क्या किया, ज्वाइन कर। वही कह रहा है कि टू, सॉरी हाँ, joints and makes a caecal frenuli, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सीकल फेरुलाई बोलते हैं। इट्स एक्ट एज अ, क्या कहते हैं, इलियोसीकल्स बेसिकली स्फिंक्टर के नाम पे है ना, सीकोकॉलिक इन्फेक्शन, सॉरी इलियोसीकल, ये आएगा नाम पे थोड़ा सा यहाँ पे इलियोसीकल इंस्पेक्टर के नाम पर, इलियोसीकल इंस्पेक्टर हम लोग कह सकते हैं, इंस्पेक्टर की तरह काम करेगा, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है, दोनों लिप्स के आपस में जो जुड़ रहा है यहाँ पर, तो लेफ्ट या इसको हम लोग कह सकते हैं या एंटीरियर सीकल फेरुनुलम, है ना, दोनों साइड होगा, इस साइड भी जुड़ रहा है और इस साइड भी जुड़ रहा है ना। तो अगर आप ऐसे खड़े हैं तो इधर वाला क्या होगा, लेफ्ट, इधर वाला क्या होगा, राइट। तो ये जो पॉइंट है ना जहां पर ये जुड़ रहा है, ये मीटिंग पॉइंट जहां पर ये करेगा, उसको हम लोग क्या कहते हैं, लेफ्ट या एंटीरियर सीकल फेरुलम। ये जो नाम है सीकल फेरुनुला, ये प्लुरल्स है, और इसी का सिंगुलर वर्ड हम तो बोलते हैं क्या, फेरुनुलम, है ना। तो तुमसे कोई पूछे भाई कि लेफ्ट या एंटीरियर सीकल फेरुलम का क्या काम है, this is a role in the attachment of this two lips, provide the attachment between horizontal and, uh, horizontal या कॉन्केव कह सकते हो, या अपर एंड लोअर लिप्स के, uh, क्या कहते हैं मार्जिन्स को क्या कर रहा है। दूसरा जो इधर की तरफ है ये क्या, राइट या posterior caecal frenulum orifices of the append, अच्छा नीचे आ जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो ये प्रॉपरली एक ओपनिंग का हम लोग बात कर ली। पहला इलियोसीकल ऑरिफिसेस, इलियोसीकल ऑरिफिसेस में हम लोग ये देखा कि भाई वो कैसा है, ट्रांसवर्स है, मेजरमेंट क्या है, कितने लिप्स है, कौन सा वाल्व है, कैसा, अ, लिप्स का ओरिएंटेशन है, इन सारी चीजों का इंटीरियर में। अब हम लोग सीधे से अगर देखो यहाँ पर वही चीज दिखाया भी है कि लिप्स ऑफ इलियोसिकल वाल्व है ना, इलियोसिकल वाल्व यहाँ पे बना हुआ, तो ये दिखाया क्या, इलियम को दिखाया, ये पार्ट क्या है, Cecum का। तो यहाँ पे lips of the ileocaecal valve, ये बेसिकली आया और वाल्व की तरह अर्जेंट पड़ गया, ये एक पॉइंटेड स्ट्रक्चर ऐसे आ जाएगा। तो इधर से जो कंटेंट आएगा तो निकल जाएगा, फिर ये क्लोज, तो इधर से कोई कंटेंट नहीं जा पाएगा, तो ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा। जस्ट लाइक मैं वाल्व में बताया भी होगा ना कि सपोज अगर दो वाल्व का क्या होता है, दो पेन लाना है ना, सर्कुलर मसल्स कोट है, ये सब स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। वाल्व का मतलब ये कि अगर इस तरह का स्ट्रक्चर है ना, तो आसानी से हम लोग देखते हैं कि दो स्ट्रक्चर्स यहाँ पे अगर इस तरह से वाल्व करें तो यहाँ से चीजों का आसानी से क्या होगा, इसको हम छोड़ भी देंगे तो ये नीचे चल, लेकिन यहाँ से ऐसे फेंकेंगे तो गारंटी नहीं कि वो इसमें इंटर कर पाए, बहुत ज्यादा कुछ फोर्स, बहुत क्यों साइड में जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, यहाँ से ऐसे हम सीधा से सीधा कर देंगे, ठीक है। तो सिंपली अगर मैं बात करूं यहाँ पर पहला ऑरिफिस, दूसरा ऑरिफिस क्या, अपेंडिकुलर ऑरिफिस। अपेंडिकुलर ऑरिफिस क्या भाई, तो ये जो अपेंडिक्स के वजह से, जो अपेंडिसेस है उसके वजह से, जो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है उसके वजह से जो खुला, उसकी बात हम लोग करेंगे। अपेंडिकुलर ऑरिफिस में क्या आता है, लगभग बेसिकली देखने को मिलता है सिचुएट 2 सेंटीमीटर बिलो, ऑब्वियसली बात मिलेगा क्योंकि हम लोग पढ़े भी थे, याद होगा कि जो रूट ऑफ अपेंडिक्स है, root of appendix 2 centimetre below किससे मिलता है, इलियम से, इलियम इलियोसिकल जंक्शन, जो इलियोसिकल जंक्शन वहां से 2 सेंटीमीटर, तो कह रहा है कि एक स्मॉल छोटा सा ओपनिंग देखने को मिलता है जो कि 2 सेंटीमीटर यहां से आ, क्या कहता है कि 2 सेंटीमीटर बिलो देखने को मिलेगा and behind the ileocecal orifices, किसके, इलियोसिकल ऑरिफिसेस को। अब यहां पर हम देखते हैं दिस ओपनिंग, यानी कि जो अपेंडिक्स और Cecum के बीच में जो एक ओपनिंग बन रहा है, this opening is a guarded by valve of Greulich, ये नाम याद रखोगे। वहां पे तो सिंपल नाम था इलियोसिकल वाल्व, बट यहाँ पे जो वाल्व का नाम है वो कौन सा वाल्व है, valve of Greulich. It is attached to lower margin of the opening, ये lower margin of the valve of Greulich यहाँ पर अटैच। तो अब तुम, क्योंकि यहाँ भी वाल्व का होना जरूरी है बेसिकली, यहाँ पे वाल्व इन द सेंस होता है कि किसी भी चीज को इधर नहीं आने दे, क्योंकि जनरली क्या है कि जो अपेंडिक्स है, जनरल तो हम लोग पढ़ते हैं अपेंडिक्स का कोई काम नहीं जनरली ना, but surgical point of view से पढ़ो तो माइनर है, मैंने कई बार बताया भी है कि उस अपेंडिक्स एक तरह का बेसिकली क्या है, वो लिम्फाइड ऑर्गन में बेसिकली आता है, तो कुछ एंटीबॉडीज है जो वहां पर पाए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं एंटीबॉडी है तो वो डिफेंस मैकेनिज्म में थोड़ा बहुत क्या करेगा, रोल प्ले करेगा, लेकिन उसके साथ साथ एक चीज और भी बात आ जाती है, लेकिन इतना कम रोल प्ले करता है कि उसको हटा दे तो कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, उसको हटा देने से बहुत ज्यादा फर्क, तो इसलिए हम लोग मानते हैं कोई जरूरत का काम नहीं होता। लेकिन कोई अगर इस अपेंडिक्स जो ये लेंथ होगा, मैं बताऊंगा लेंथ लगभग 9 से लेकर के 20 सेंटीमीटर वेरी करता है एज अकॉर्डिंग टू एज, तो इसके ल्यूमेन में अगर कुछ भी फूड पार्टिकल्स या कोई बैक्टीरिया बेसिकली अगर आके चला जाता है तो यहां पर पिट्रीफाई कर जाएगा, तो अपेंडिसाइटिस इन्फ्लामेशन ये होना है, तो कहीं ना कहीं ये वाल्व इसको प्रिवेंट करेगा, इधर कुछ आने नहीं दे। क्या करेगा, इससे अपेंडिक्स का जो पूरा लेंथ होगा इस लेंथ में इसके ल्यूमेन में कुछ, तो यहाँ पर कौन सा वाल्व होता है, वाल्व ऑफ ग्रेलिच होता है, attach to the lower margin of the opening, opening के लोअर मार्जिन में होता है। तो ये याद रखोगे, valve of Greulich is a present in the appendicular orifices, lower margin of appendicular रिसर्च। तो ये तुम्हारा इंटीरियर का काम हो गया। अब कंप्लीट हम लोग देखते हैं क्या चीज का भाई, तो Cecum का ब्लड सप्लाई क्या देखेंगे, Cecum के अंदर जो ब्लड सप्लाई है और लिम्फेटिक की बात करेंगे। तो ब्लड सप्लाई में सबसे पहली बात हम लोग करेंगे तो Cecum जो है वो किसका पार्ट है, फोरगट, मिडगट, हाइंडगट में अगर हम लोग बात करें तो किसका पार्ट होगा ये, हाइंडगट, मिडगट, हाइंडगट तो अभी ट्रांसवर्स कॉलन से आएगा, है ना, तो किसका है, मिडगट का। अब मिडगट के अंदर की अगर हम लोग बात करें ब्लड सप्लाई, अगर इसमें हम लोग देखें तो कह रहा है कि ब्लड सप्लाई उसी के कुछ ना कुछ ब्रांचेस होगा, यानी सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी का कोई ना कोई ब्रांच आएगा वहीं से होगा। तो caecum is supply by the anterior and posterior caecal branches of the ileocaecal artery. एक आर्टरी निकलता है यहाँ पे देखो, सबसे पहले देखो सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी निकला, सही से अगर तुम देखो तो सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी निकला, पहला चीज देखो। अब सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी अगर निकला है यहां से, यहीं से इसी का ब्रांच निकलेगा और सुपीरियर मेसेंट्रिक अपना आगे गया, फिर यहां से निकलेगा ileocaecal, ileo sorry ileocolic artery, ileocolic artery आगे superior division of the ileocolic artery, ये ऊपर और पार्ट में जाएगा, भी क्या कहते हैं असेंडिंग में सप्लाई के लिए चला जाएगा। उससे डायरेक्टली कह सकते हो ileocolic artery is a continuation with the inferior division of the ileocolic artery. मतलब इलियोकॉलिक आर्टरी जब आती है तो दो डिवीजन, एक ऊपर जाता है तो उसको वो क्या बोलते हैं सुपीरियर डिवीजन, और एक नीचे आता है उसको क्या बोलते हैं। तो इलियोकॉलिक आर्टरी का जो इंफीरियर डिवीजन है उस इंफीरियर डिवीजन से फिर क्या निकलता है, ब्रांच निकल रहा है। क्या निकल रहा है ब्रांच, एंटेरियर सीलियक आर्टरी एक ब्रांच निकल गया, फिर इसी से कुछ आगे से गया तो एंटेरियर, फिर यहां आया, फिर पीछे से Cecum के पीछे से जा रहा है तो क्या होगा पोस्टेरियर निकल जाएगा, और इसी से कुछ और ब्रांच अपेंडिकुलर जो अपेंडिक्स को सप्लाई करेगा आगे चल के, तो अपेंडिक्स को सप्लाई कर रहा है और क्या कहते हैं जो Cecum को सप्लाई कर रहा है वो कौन कर रहा है, तो एक्चुअली कर रहा है वो इलियोकॉलिक आर्टरी कर रहा है। उसका कौन सा डिवीजन, तो इंफीरियर डिवीजन कर रहा है। इंफीरियर डिवीजन आने के बाद एक एंटेरियर कॉल इस क्या कहते हैं सीकल आर्टरी होता है, एक पोस्टेरियर सीकल आर्टरी और एक अपेंडिकुलर आर्टरी जो अपेंडिक्स को प्रॉपरली सप्लाई कर रहा है। हम अपेंडिक्स में भी देखेंगे तो प्रॉपरली हम लोग देख रहे हैं ये क्या होगा, ब्लड सप्लाई की बात हो गई तुम्हारा, है ना। तो अब वैसे ही तुम ऑलरेडी हम देख सकते हैं यहाँ पर vein flow, artery and drain into the superior mesenteric vein, है ना, और सेम पोर्टल सिस्टम में फिर वो चला जाएगा। कोई बोले वेनस ड्रेनेज कहाँ आएगा, तो वेनस ड्रेनेज सब मिलके कहाँ लाएगा, करेगा कहां पर, तो सुपीरियर मेसेंट्रिक वेन में करेगा, और सुपीरियर मेसेंट्रिक वेन से कहां जाएगा, पोर्टल में, ठीक है। लिम्फ वेसल्स की बात करें, ileocaecal lymph node, basically ileocaecal lymph node है superior mesenteric group of the pre aortic lymph nodes के आसपास, बेसिकली एक तरह का कह सकते हैं। ये जो ऐसे यहाँ पे दिया भी है स्ट्रक्चर में दे भी दिया यहाँ पर, lower group of the ileocolic node है ना, ये लोअर ग्रुप है, ये upper group of ileocolic node. तो कह रहा है कि लिम्फ वेसल जो, देखो लिम्फ नोड इसलिए बताया जा रहा है कि वहां से कहीं से निकल के कोई भी बॉडी के पार्ट से जो लिम्फ निकलेगा तो वो, वो अपने नियर अबाउट लिम्फ नोड में जाएगा। तो सीधा से हम लोग नियर अबाउट जहां पर उसका ड्रेन बता देते हैं, जैसे सिंपल समझ रखो, जैसे तुम्हें अगर ट्रेन का स्टेशन, ट्रेन पे करने के लिए जाना तो स्टेशन हम लोग मोस्टली प्रेफर क्या करते हैं, जो नियर अबाउट होता है, फिर वहां से आप जहां जाना दस स्टेशन क्रॉस करेगा, पचास स्टेशन क्रॉस करते हुए अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचोगे, है ना। तो सेम ऐसा हम लोग यही बात करते हैं, जो कोई भी वेसल से लिम्फेटिक फ्लो जो होता है वो कहाँ जाता है, नियर अबाउट नोड्स के पास। उस नोड से होता है फिर फिर अलग अलग नोड होते होते जनरली जनरल सर्कुलेशन में फिर रिवर्ट बैक कर जाता है। तो इलियोकॉलिक लिम्फ नोड बेसिकली हम लोग देखते हैं, इलियोकॉलिक लिम्फ नोड जो है वहां पर बेसिकली हम देखते superior mesenteric group of the, ये पूरा का पूरा का मेसेंट्रिक्स में आ जाता है, सुपेरियर मेसेंट्रिक ग्रुप। अब यहाँ पर क्या अपर एंड लोअर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर बेसिकली हम लोग स्पेशली अगर बात करेंगे तो lower group of ileocolic node जो वहां से ये इस पार्ट का क्या होगा, Cecum का पार्ट का ड्रेन करेगा, फिर यहाँ से कंप्लीटली ड्रेन करता हुआ portal vein sorry general circulation में चला जाएगा। नर्व सप्लाई की अगर हम लोग बात करें, है ना, तो नर्व सप्लाई में अगर हम लोग आ गए तो नर्व सप्लाई की बात करो, सिंपैथेटिक यहाँ पर हम टी टू से लेकर के एल वन, है ना, टी टू से लेकर के एल वन तक आ जाएगा। सुपेरियर मेसेंट्रिक प्लेक्सस जो बेसिकली निकल के क्या बनाता है, सुपेरियर मेसेंट्रिक प्लेक्सस, वहां से इसका प्रॉपर सप्लाई हो जाएगा, ठीक है। पैरासिम्पैथेटिक में सीधा एक नाम याद रखना, वेगस नर्व ही सप्लाई कर रहा है, उसी के ब्रांच सप्लाई कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ Cecum के रिगार्डिंग अप्लाइड Anatomy की बात हम लोग करते हैं। देखो दो तीन चीज हम लोग देखते हैं, बेसिकली हम लोग देखते हैं कि कभी कभी क्या है, failure of the relaxation of the ileocecal sphincter. Ileocecal sphincter क्या था भाई, इलियोसिकल स्फिंक्टर था ये, है ना, ये यहाँ पर, यहाँ पर ये स्फिंक्टर है स्मॉल इंटेस्टाइन, यानी कि इलियम आया इधर से और Cecum, ये दोनों के बीच का पार्ट है ना, ये जो है इलियो, इलियोसिकल। तो कह रहा है कि अगर हम कह रहे हैं failure of the relaxation of the ileocecal sphincter in the long standing large bowel obstruction, कह रहा है कि अगर हम लोग कहते हैं कि ये स्फिंक्टर अपन को रिलैक्स करने में फेल्योर हो जाए और ये लंबे समय तक अगर कहीं ना कहीं परसिस्ट करना स्टार्ट करे, क्या करे, लंबे समय में परसिस्ट करना स्टार्ट कर जाए, तो basically large bowel obstruction may cause distension and ruptures of the caecum. तो बेसिकली क्या होगा, उसके वजह से हम देखेंगे कि जाहिर से कंटेंट जो होगा तो लार्ज इंटेस्टाइन तो ऊपर अभी फर्दर यहां से स्टार्ट ही हुआ, Cecum से क्या हुआ, लार्ज इंटेस्टाइन स्टार्ट हुआ। तो long standing large bowel obstruction, अगर लंबे समय तक किसी को अगर लार्ज इंटेस्टाइन में कोई बॉवल ऑब्स्ट्रक्शन, ऑब्स्ट्रक्शन समझ ना, इंटेस्टाइन में रुकावट हो रही, चाहे इंटेस्टाइन फट गया हो, इंटेस्टाइन में कुछ ग्रोथ हो गया हो, या स्टूल इस तरह से इंपैक्ट हो गया हो, तो कोई भी रीजन हो जिसमें intestinal obstruction is a medical emergency, याद रखोगे हमेशा, क्योंकि इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन अगर हुआ है तो जितना जल्दी हो ऑपरेट करा देना, जितना जल्दी हो, क्योंकि अगर आप छोड़ते हुए जा रहे हो तो time to time intestinal necrosis होता रहेगा, उतना ज्यादा पार्ट ऑफ इन्वॉल्व होगा, उतना ज्यादा पार्ट को कट करके रिमूव करना पड़ेगा। तो intestinal obstruction is a medical emergency, अगर आपका डायग्नोस्ड हो गया है तो इमीडिएट क्या करना है, इमीडिएट जो है वो आपको ऑपरेट करना बेसिकली उस टाइम पे, है ना। तो अगर यही कह रहा है कि अगर हम लोग देखते हैं कि बोवल ऑब्स्ट्रक्शन अगर cause distension and rupture of the caecum लंबे समय तक अगर रह गया, if the obstruction is not a relief, यानी ऑब्स्ट्रक्शन को हम रिलीफ नहीं कराए, मतलब ट्रीटमेंट नहीं करें, तो it may chance is a long, क्या कहते हैं कि वो भी अगर फेल्योर हो गया किसमें, तो क्या कहते हैं कि रिलैक्सेशन कराने के लिए, तो सिंपल सा मतलब अगर long standing large intestinal obstruction अगर रहने को, बोवल ऑब्स्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, तो एक तो Cecum डिस्टेंस करेगा यानी फूलना स्टार्ट करेगा, और इट मे अगर छोड़ तुम दो तो रप्चर्स भी कर सकता है, इसलिए तो मेडिकल इमरजेंसी में क्लिक करते हैं। उसका cecum act as a guide to a surgeon during the operation for the intestinal obstruction. एक तरह से देखो कि Cecum जो है बेसिकली गाइड का काम करता है, उसको गाइड करता है किसको भाई, तो सर्जन को during the operating for the intestinal obstruction. वो क्योंकि यहाँ अगर ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो ये रिलैक्सेशन इन चीजों में एक फाइंड आउट आएगा। अभी जब कंप्लीट कर, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि फेल्योर हो जाता है क्या चीज में, रिलैक्सेशन में। तो एक तरह का क्या सिम्टमेटिक जस्ट ओपन किए तुम देखिए वो चीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद एक चीज वर्ड आता है डिक्टम। डिक्टम क्या, it is that of the C if the cecum distended, मान लो Cecum क्या हो गया, डिस्टेंड हो जाता है इस केस में, and the obstruction in the large intestine, obstruction क्या हो गया लार्ज इंटेस्टाइन में होगा, मान लो लार्ज इंटेस्टाइन में कोई असेंडिंग में हो सकता है, ट्रांसवर्स में हो सकता है, तो रिवर्ट बैक क्या होगा, क्योंकि कंटेंट तो इधर से जा रहा है ना, तो एक टाइम ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो रुकावट होने लगी, तो पीछे क्या होगा, बैक फ्लो प्रेशर सिंपल, तो Cecum क्या होने लगेगा, Cecum क्या होने लगा, डिस्टेंड करने लगे, तो वही ना कह रहा dictum is that if cecum is distended, cecum क्या हो जाएगा, डिस्टेंडेड है, obstruction in the large intestine, and if और यदि it is empty the obstruction it in the small intestine, है ना, और ऐसा होने लगता कि मे बी इस जो एम्प्टी है रिवर्ट बैक करके स्मॉल इंटेस्टाइन में बैक करना, क्योंकि प्रेशर जब आता रहेगा एक लिमिट तक आएगा ना, तो ऐसे कंडीशन को बेसिकली हम क्या बोलते हैं, डिक्टम बोलते हैं, डिक्टम कि Cecum क्या हो चुका है, डिस्टेंड हो चुका है और बेसिकली लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर में ऑब्स्ट्रक्शन है। इफ यदि मे बी इट एम्प्टी देखने को मिलता है obstruction into the small intestine, intestine में रिवर्ट बैक होने लगे, तो इसको हम लोग डिक्टम बोलते हैं। इसके अलावा एक और मेडिकल कंडीशन हम लोग देखते हैं, यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर नॉर्मली ये नॉर्मल इमेज है, ये एबनॉर्मल इमेज है कि इलियम आया और यहाँ पर खत्म हो गया। अब यहाँ पर एक वर्ड है हम लोग यूज करते हैं इंटरसेप्शन, है ना, इंटरसेप्शन एक वर्ड है। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें हम लोग देखें when a part of small intestine, क्या कहता है, स्मॉल इंटेस्टाइन का जो पार्ट है वो बेसिकली इंटर कर गया कहाँ, लार्ज इंटेस्टाइन, यानी एक तरह से एक के ऊपर दूसरे का ओवरलैप हो जाना, क्या हो जाना, ओवरलैप हो जाना। अब ये जैसे ओवरलैप होगा तो ये भी ऑब्स्ट्रक्शन ही कराएगा, याद रखोगे, क्योंकि जाहिर सी बात है एक ट्यूब है, एक नॉर्मल ट्यूब है, और उस ट्यूब के अंदर तुम अंदर से कुछ डाल के उसको ब्लॉक करोगे तो क्या होगा, जो कंटेंट आना तो वो क्या होगा, ऑब्स्ट्रक्शन ही कराएगा। तो एक कंडीशन है क्या, इंटरसेप्शन कहीं बहुत ज्यादा मिलेगा जीआईटी और जब तुम करोगे रेडियोलॉजी या ऐसे रिपोर्ट्स बहुत देखने को मिलेंगे। कहता है the part of the one intestine, यहाँ पे जरूर नहीं स्मॉल इंटेस्टाइन, ये हो सकता ये वर्ड ऐसा वर्ड है कि हो सकता है लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट लार्ज इंटेस्टाइन में ओवरलैप कर जाए। बात समझ, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट लार्ज इंटेस्टाइन यहाँ पर है, मान लो यहाँ पर ये पूरा लार्ज इंटेस्टाइन है, अब यही ओवरलैप कर जाए एक दूसरे के ऊपर, तो यहाँ से मान लो ओवरलैप अगर कर जाएगा तो ये ऊपर चला गया। अब यहाँ का पार्ट, यहाँ का पार्ट घुस गया ऊपर, इतना पार्ट, है ना। तो ये जो ओवरलैप कर जा रहा है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरसेप्शंस बोलते हैं। तो सीधा सा कहता है व्हेन अ पार्ट ऑफ एक पार्ट इंटेस्टाइन का स्लिप इनसाइड अदर इंटेस्टाइन, यानी एक दूसरे के ऊपर क्या कर गया, जैसे सपोज ये मेरा हैंड है, एक इंटेस्टाइन, ये मेरा दूसरा इंटेस्टाइन, कंटिन्यू चला, ये स्लिप कर कैसे चला गया अंदर, तो जब अंदर चला गया तब क्या हुआ, ऑब्स्ट्रक्शन तो हो ही गया ना, पूरा ल्यूमेन ही ब्लॉक हो गया। तो interception is also blocking system कह सकते हैं यहाँ पर। तो हाँ, कभी भी लिख, अब लिखा रहेगा interception in a large intestine, small intestine, या एरिया, एरिया लोकेट करेगा, अलग-अलग एरिया लोकेट करेगा, ठीक है। तो उसमें तुम्हें अपने आप को फाइंड आउट करना है कि कहां पर ये चीज हो रहा है। तो ये ओवरऑल हम लोगों ने यहाँ पे बात की Cecum के बारे में, Cecum का नॉर्मल Anatomy से लेकर के अप्लाइड Anatomy के तक, है ना। यहाँ तक किसी को कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो। हाँ हाँ बोलो।
यहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन आपने इसमें ओवरलैप करने के बाद इसमें लार्ज इंटेस्टाइन में तो ओपनिंग है वहां पर फर्स्ट वाले फिगर में, तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज में ओपनिंग है तो वो ओवरलैप कर सकते हैं, लेकिन लार्ज इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन में कैसे?
हाँ हाँ, लार्ज इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन में कैसे करेगा, ठीक है।
क्योंकि हाँ सर।
पतला ट्यूब है किसी के पास यहाँ पे? ट्यूब है, हम्म, पेज लो तब देखते हैं, एक पेज लो, पेज पेज पेज, एक पेज, एक पेज लो, ऐसा लो दो पेज लो, ज्यादा आसानी समझाने में होगा, दो पेज। सपोज ये लार्ज इंटेस्टाइन है, दिस इज अ कंटिन्यूएशन, ये भी लार्ज इंटेस्टाइन है। अभी तुम्हें समझने के लिए ये दोनों अब यहाँ पे जो, हम जोड़े, लेकिन ये मान लो पूरा कंटिन्यू कर रहा। It may chance the wall of the large intestine goes to decrease, मतलब, अ, वीक, कमजोर हो सकता है, कोई भी ऐसे कंडीशन हो सकते, तो कॉन्ट्रैक्शंस हो गए हमारे, समझ लो एक तरह का। तो अगर जैसे कॉन्ट्रैक्शंस होगा कहीं पे भी तो वो अटैच ही रहेगा, लेकिन इसके अंदर क्या कर सकता है, घुस सकता है। तुम इस चीज को इमेज करो कि कंप्लीट ट्यूब्स है, ये कंप्लीट क्या है, ट्यूब्स है। और जब कंप्लीट ट्यूब है तो अच्छा सिंपल ऐसा करो, त-, सबसे प्रैक्टिकल चीज हम बता रहे हैं जो सबको एटलीस्ट हुआ होगा, पैजामा के अंदर नाड़ा तो सब पहना होगे, तो पेन में जब हम लोग डालते हैं और एक तो ल्यूमेन होता है ना पूरा, तो हम बीट करते तो एक दूसरे के ऊपर चढ़ता है, तो वो तो कंटिन्यू रहता है, क्यों चढ़ जाता है, वो कंटिन्यू है ना। ये इंटेस्टाइन तो सॉफ्ट फ्लैशी पार्ट, ये कोई इस बोन का बना हुआ हार्ड नहीं कि मुड़ेगा नहीं या झुकेगा नहीं। तो जस्ट लाइक हम एक प्रेशर देते तो आ जाता है, वहां पे हमने प्रेशर दिया तो क्या हुआ, ऊपर चढ़ा फिर आगे गया ऊपर चढ़ा, तो एक दूसरे के ऊपर वो जो हो रहा है वो जस्ट लाइक क्या हो रहा है, इंटरसेप्शन हो रहा है, समझो। तो वैसे लार्ज इंटेस्टाइन अगर कंटिन्यू है, लार्ज इंटेस्टाइन क्या है, कंटिन्यू है, किसी कारण बस वॉल जो है लार्ज इंटेस्टाइन का वीक पड़ गया या कोई और ऐसी एबनॉर्मलिटी हुई जिसके कारण हो सकता है ये लार्ज इंटेस्टाइन आपस में नैरो हो गया उस जगह पर। अब क्या होगा कि फोर्स पड़ा या कोई भी चीज पड़ा, तो ये जब नैरो हुआ तो आपस में ऐसे फोल्ड होकर ऐसे, ये देखो अंदर से ये फोल्ड होकर के अंदर की तरफ जा सकता है ना, अंदर, ये ब्रेक नहीं होगा, इसके अंदर तरफ अंदर चला। अब ये जैसे अंदर से अंदर की तरफ ऐसे चला जाएगा तो क्या करेगा, इसको ब्लॉक कर देगा। तो कहीं से भी किसी भी पार्ट एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो सकता है, ठीक है।
मगर इसमें ज्यादा चांस रहेगा कि स्मॉल इंटेस्टाइन।
ज्यादा चांस तो ऑब्वियस सी बात है, जहां पर ओपनिंग है, कंटिन्यूएशन है, वहां पे ज्यादा चांस होगा। बट यहाँ पे इंटरसेप्शन का डेफिनेशन ही होता है one part of the intestine slip over the another part of intestine, है ना, तो किसी भी हो सकता है। बट ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर एक चांसेस है कि चीजें जा सकती है, ऐसा नहीं है ना। चलो और कोई डाउट किसी को?